की ता बूर्लिक फ्रैंस इस आज हम अपनी सीक्स क्लास की बुक स्टी ग्तर पढ़ने वाले हैं हमने कुछ संविय आपको सरने आपको पड़ाए थे जो ऐसी यह महीं हर आज रिखे आज हम होना कम होना कंफरम है और ये वॉर्ट की तरफ से निर्देश भी जारी कर दिया गया है मैं उसके लिए वहमें भी अपने सिलेबस को कोशिश करें अपना हाप सिलेबस करने का प्रियातन करें तो हम अगले चैप्टर को पढ़ सकते हैं यानि कि जो चेप्टर बच जाएंगे उसके बाद हम आगे बढ़ सकते हैं तो आज हम हम हिस्ट्री के फर्स चेप्टर को स्टार्ट करने वाले हैं वट वेहर हाउ एंड वेन सभी को पता हुआ इनके बारे में वट मैंने क्या वेहर कहां हाउ कैसे और वैन मैंने कब ठीक है और बह जब इस तरी का नाम याद आता तो आप लोग कहते हैं कि भी डेट्स डेट्स शरीप डेट्स ही होते हैं लेकिन ऐसा कुछ नहीं कि सरीफ और सरी पाफ को इसके अंदर डेट्ट ही दिखाई देखने को मिलेंगी और बहुत सारी चीजे हैं जो हम जानकारी पराप्त कर सकते हैं हमारे खुद किस पारिकार से मनुस्य ने अपना में सब्सक्ते हैं और आज हम आता तक पहुंच जुके हैं तो सारे के सारी परकृट्ट हो सकती हैं जिस् पार राप्त करते हैं जानकारीकी प्राप्ती समय में क्या और किस परिकार की परतिक रियाएं वहां पर हींगई तो इस बुक की खास विशेष्ट आपको देखने को मिलेगी सबसे पहले हमारी बुक के सुरुआत में ही कुछ ने कुछ क्या बाते आपको देखने के मिलेगे तो हम स्टार्ट करते हैं अपने चेप्टर को रासीदा का क्योसन है उसको आपने ध्यान से देखना रासीदा सेट रेडिंग न्यूज पेपर सिद्नी हराइज फैल उन्द स्मॉल हैडलाइन्स वन हंडर्ट यहर्स अग तो रासीदा क्या करी है कि न्यूज पेपर पड़ी अराम से बेटकर और उसके बाद उसकी जो नजरें है एकदम से जो हैडलाइन्स होती है आपको खबरे देखते हैं एक बार देखा वा तो वहां पर लिखा वाता वन हंडर्ट यहर्स अगो ठीक है वह देखकर अचम भी हमें इसके अंसर को जानने का प्रियतन भी करेंगे इस चैप्टर के अंदर तो सबसे पहले बात आती है फाइंडिंग आउट वट हैपन की ढूंडें क्या हुआ था येस्टेड़े यू कुड लीजन टू रेडियो वास्ट टेलिविजन रीडा न्यूज पेपर लास्ट आप समबोडी हुरी मेंबर्स बट वट अबाउट लोंग लोंग अगो लेट असी हाव इट गैन बीड़न देखो सिंपल सी बात है कि यदि हम बात करें कल कि कुछ भी बात है जैसे बुके नुसार की भी आपने रेडियो सुना था अपने टेलिविजन देखा था अपने पड़ा था तो कल की बातें आप उनको बता सकते हैं यदि आपने कोई और किरिया कलाब किया तो आप उसको बता सकते हैं उसके बाद आपने पिछली साल क्या किया था वो भी आप याद कर सकते हैं कि भी मैंने पिछली साल ये किया था पिछली साल मैं भी फिफ्ट कलास में और नबे समय के बाद हम थ्वर साफि avena पेछ चली जाएं फ़ें पिछसाल पहले जाया घ्युर पेजा कि आप KHUD को देखेंगे तो हम देखेंगे जिसेकि हम टो पैदा भी एंव हुए थे । closely उसके बाद उसे पहले कि जाथा उससे भी पहले कि आता उसके बाद लza पर पोद तो हे बात दो इतने बात पीछे चले जाएगे किसको बता is यह उसके बाद यह हम बात करें आगे की तरफ है चलो हम आगे जलते हैं कि वाट कैंड वी नाउब आवाउट दी पास्ट हम जो बीता हुश में इसके बारे में किस परकार से पता कर सकते हैं या उसके बारे में जानकारी किस परकार से पराप्त कर सकते हैं देर आर सेवरल थिंग्स वी काई फाइंड आउट वट पीपलेट गाइंड फॉट दी वोर दी हाउस इन विच दे लिवट आर्टिशन, मुजीशन, और साइंटिस्ट, वी पाराप्त करते हैं तो अज के बारे में हम कैसे बता चलें यह को बहुत सारी चीजें हैं हम उससे पताग चल सकता है कि पराचेन समय किस परकार से रहा होगा सबसे पहले बात है कि भी हम यह प्राप्त देख सकते हैं कि भी उससे पहले क्या खाता था ठीक है उसमें रह रहा था हो तो किस परकार के कपड़े पहनता था किस परकार के घर में बन रहता था उसके बाद वो क्या था कहां पर रहता था अंटर था या हर्डर था अंटर मत कर सकते हैं बहुत सारी बात पड़ने को मिलेंगे हमारी इस बुक के अंदर इतिया आज के अंदर पहले जो स्ट्रक्चर होता था जो हाउस बनाया जाते थे वह कुछ और तरीके से बना जाता था आज जो मोटर्म से मैं हमारे पास देखने को मिल रहा है तो हुआबर जो हमारे पास यह घर जो बनाए दिखाए दे रहें तो बहुत सारा चेंजовых होता चला। आर्किटेक्टर में चेंज हुआ, उस समय जो हम कुछ होर खाते थे, mostly हमारे भी हम बात करें , तो सारी मातरह में हमारे देश की बात कर देखने की उसके बाद आज की समय में बहुत सारे बदला हुए हैं यह जो चीजे भी कपड़े पैनने काप्राइल घहते हैं कुछ समय पहले नहीं परिकार होता था। आज आपको दूबर आज है आज से पता की अजा सकता है कि इतियाज के बारे में जानकारी पराप्त होसकती है यहां तक कि जो है हम बात कर सकते हैं कि उसरों मैं बच्चे किस परकार से गेम कहलते थे ày विज़िगल जो गेम होते थे वो खेले जाते थे आज के समय किया कि अब चले ऐसे तो हम कि या कर रहोगा है न hard music परकार करा रहोगाуса उसके बात करें Minhτα से वह का रहा था सबaning का इंप्रोटन्ट चमाफिवाट तक अपने मैप दिखा जाएगा के लिए पेज के ऊपर आप देख सकते हैं आपकी बुक सामने रख लें नर्मदा नदी आपको देखने के मिलेगी ममध्य परदेश के अंदर दक्षिनी बारत के अंदर पेनिंशुल प्रेट्टू से निकलने वाली MP के अंदर से सथपुड़ा रेंजीज के पास से आपको देखने के बिलेगी नर्मदा और तापी दो इंपोर्टेंट रिवर्स हैं जो यहीं से आपकी निकलती हैं भी तो पीपल हैव लिवड अलोंग दा बैंक ओप दरीवर्स ओफोर अपने मारक करने नहीं है यह बात और यह बात जब तक आप अप ह sledण उन सब्सक्राइट करता था प्लेन एरिया से एमपोर्टेन चीज हमारे लिए क्या थी इस नदी के अदर क्या मिलेगा आपको मिलेगा एक तो अगरिकल्चर मानते तोड़ा कुछ जानवरों का शिकार करना शुरू किया शरुवात में सभी को बता है आपको कि भी वो कच्चा खाते थे जैसे ही आग की फोज हुई उसके बाद उन्होंने उसको पकाना शुरू कर दिया उसके बाद किया उन्हों खाना शुरू कर दिया उसके बाद एकरी कल्चर की प्रियतन किया देखो बहुत शारी आवश्चता ही थी जो मनुष्य की क्या है वहां से पूर्ती पीने जैसे में पानी पीने की आवश्कता पड़ेगी तो उसमें क्या है हमारे लिए एक रिवर क्या बहुत बडा सुर्श होगा करता था उसी का पानी वह यूज करते थे वह क्या है वो कोशिश करते थे कि नदी के आसपास ही बचना शुरू किया जाए वह पहले तो क्या करते थे वह ट्रैवल करते थे लेकिन यह हम बात करें तो जब उन्होंने रहना शुरू किया तो मानते हैं कि भी वह बहुत बड़ी मात्रा में स्किल्ड गैदरर थे अब क्या था स्किल्ड गैदरर होना वहुत इंपोर्टेंट चीज थी क्योंकि उनके पास कोई परकार का सोस नहीं था कि वह खाकर उससे जीवित रहे सके या तो गैद हंटिंग के उपर जैसे मैंने बात क जंगोला में जाते थे बहुत सारी चीज़ें थी उनको इकठा करते थे उनको खाते रहते थे उनसे उनका गुजारा था तो वह क्या थे उस परिकरिया में बहुत जादा माहिर हुआ करते थे जैसे चलना फिर ना शुरू किया तो उन्हें अपना मेटरली कठा करना शुरू कर देते थे उनको जितने वी वेराइटी के प्रोड हमारे आप रास पास के अंदर जो रिक्स दिखाई दे थे तो उनको जानकारी थी विकौन सा जो रिक्स है किसे माली जी इस परकार सी अलग विर्क्स देखाई दे रहे हैं तो इस एरिया के अंदर तो उनको पता है किस समय में फल् फ्रूटा आप वूगता देगा आपको उसके बादंसे मतलब क्या Engineering या फिर्स उसे कहते ह hypertे यहां कि सिंपल सी बात है कि मणुस्य के उक्तिविटीज की थी वह जो ही नाम आता भी the also hunted animals बास्टू॑ को भी मारते के लिए इसके बारे में बता चुकों कि दोई परिकरिया हैं अंटिंग और गैदरेंग का कारिय किया जाता था सबसे पहले यहां पर क्या है कि शुरवात की थी क्रोप सबसे पहले यहां पर क्या है उनको मीट के रूप में उप्रियों करते थे उनसे दूद बराबत होता था उनसे सुरक्षा की दरिष्टी से भी उनको रखा जाता था या फिर उनको क्या है वो खुद ट्रैवल करते थे तो वहाँ पर क्या प्रिवान के रूप में भी हम वो इसको यूज करते थे भी लुकेट अंटा गारो इल्स इन नोर्थ इस्ट एंड विंदिया चल इन हमारा थे 2 ऄचींतुर आधा आञग आ पर सम अधर एरियाज को विह रागरी कल्चर डेवलोप्ट दा प्लेश वेडराइस फस्ट गरोन अर्द नौर्थ विंद्याचल उसके बाद कुछ और स्थान है जहां पर हमारे यहां पर किर्शी की शुरुआत हुई है और हमारे जो विंद्याचल रेंजीज है उसके उत्त है इसके नौर्थ की चरफ हम बात करेंगे यह नौर्थ हो गया हमारे उपर की साइड में तो यह एरियाज के अंदर यहां पर जो है सबसे परमुक वारत की नदी जो गंगा उसके बाद हमारी चंबल है सोन है बेतवा है और सबसे लास्ट में केन है और इसके साथ में यमना आएगी सोरी यह पहले गंगा आएगी इसके साथ साथ यमना और फिर यमना में सबसे आपको देखने के मिलेंगे भी इसके बाद ये हम आगे की तरफ बात करते हैं देखो उसके बाद हम हमारे लिए लास्ट है यह तोड़ा सा और पढ़ेंगे कि भी रिवर्स इंडस और इस ट्रिविटरीज को पढ़ेंगे दिखो हमारे यांपर क्या है कि नदियां होती है ना नदियों का हम मुख्य तोर पर बाटते हैं कि इनको सिस्टम बोला जाता एक जो मुख्य नदी होती है उसके अंदर जो आके मिलने वाली जो साइक नदीयां होती है उसको मिला कर उसको रिवर सिस्टम बोला जाता है तो तो सबसे इंपोर्टेंट जब बात होती है सबसे पहले हमारा गंगा रिवर पर में चिक होता है जिसके बाद असाड के बात करेंगे चाह्ट किला सिस्ट्ट में बताओ आप को बात कि consum से पहले होती है फिर उसके बाद क्या है कि जेल महें रावी है वयास है और सतराirm screens अपो देखने एक मिलेंगे और शटी नदी आपको देखने के मिलेंगे इंडास पहीज ठीक है और मैं तो टीर और एक्स्टर जानकारी दे देता हूं आपको क्या होता है वह उसका जो है 80% जो पानी है वह पाकिस्तान के अंदर जाता और आज के समय की बात हो उसका 20% हमारे तो और नीचे वाली जो है तीन रिवर हैं उसके अंदर असी परती सर्जुपाने हम यूज कर सकते हैं और बाग की 20% क्या वो पाकिस्तान के लिए छोड़ सकते हैं यह हमारी यूस्ट रेटी यूस्के अनुसार है लेकिन उसके इलावा हमें जो जानने वाली बात है कि भी आ बात करें हैं कि तो यह एक सबंटिनेंट का दर्जा दिया जाता है तो यहां पर यह कोई यह नहीं था कि भी यह पाकिस्तान लग है लाँ या थे मारा derived यहां देश लग है बहुत सारा एरिया था जो कवर होता सब्सक्राइब कर सकते थे और आपकी जरूरत के साथ साथ बाद में क्या है कि जो गंगा नदी थी उसके नदी के वास देखने के मिलेगा आपको डेवलोमेंट होती हुई देखने के मिलेगी बस मैं आज के लिए काफिय इतना